नमस्कार मैं रिणो शुक्ला आज की एपिसोड में हम बनाएंगे आलू मटर करी चलिए आगे बने यह है वह सामगरी जो आलू मटर करी में लगेगी यह दस बारा आलू हमने चील कर रखी है यह हरी मटर एक कप है दो टमाटर करते हुए यह दो प्याल छोटे टुक्ड़ों में कटा हुए यह आट दस दाने लैसू थोड़ा सा नालियक एक इंच अध्रक कटुड़ा थोड़ा सा पोस्ता दानों अती हरी मिर्च थोड़ी सी र एक चमबज लाल मिट्स पौडर एक चमबज धनिया पौडर एक चमबज जीरा पौडर एक चमबज गरम मसाला पौडर और नमक स्वादरुसार अलू पटर करी बनाने के लिए सर्सों का तेल यानी मस्टाड ओयलम लेंगे सबसे पहले अलू फ्राइ कर लेते हैं तेल मारा गरम होगा आ पिसके आलू दाल देते हैं एक खोलेम को मिलिजिया अप्टियों प्राइप मेंगे लेंगे लेंगे अप्टियों लेंगे अपिक लेंगे अपिक आटेए जब तक हमारे अलू प्राई हो रहे हैं आये तब तक हम मसाला पीछ लेते हैं इस मसाला पीछ गया है अच्छी तरीके से और अलू प्राई हो चुक है हम इनको निकाल देते हैं अब हम इसी तेल में जीना डालेंगे और अब हम याज डालकर फ्राई कर लेता है अब इसी में हम पिसाओ मसाला मिक्स कर देता है और इस मसाले को तब तक भूलना आए जब तक की मसाला तेल ना चौँ देए फ्लेब को मीजियम ही रखेंगे मसाले से तेल अलग हो गया कापी अची तरीके से बहुच चुका अब इसमें सुखे मसाले मिक्स कर देता है अली पाउडर लालमेंस पाउडर दनिया पाउडर और इसको दो मिनट के लिए भूम लेते हैं वापस दो मिनट हमारे हो गया और मसाल अची तरीके से बहुच गया है इसमें आलू और मटर मिक्स कर देता है अब ये नमक स्वादन स्वार वर शो देता है यालू बटर मसाले में अची बरीके से मिक्स हो गया अब इसमें हम पानी मिक्स करेंगे पानी अब अपने हिसाब से कब ज्यादा कर सकते हैं अगर आपको गाली ब्रेवी बनानी है तो कम पानी डालें अब फोड़ी पतली का भी तो ज्यादा पानी डालें अब इसको हम ढखकर 10-12 मिनट के लिए पका लेंगे मीडियम फ्लिम पर सबजी हमारी त्यार हो रही है इसको बीच में एक आद बार उन चला लेंगे बार मटर चेकर लें पर दो मिनट के लिए इसको ढखकर और पकाएंगे सबजी हमारी बन गई है अब फाइनली हम इसमे धनिया और गरम मसाला मिक्स करेंगे गरम मसाला पाउड़ा है और धनिया कटी होई आज की सबजी आलू मुटर करी आलू मुटर की सबजी तो सभी लोग बनाते हैं और सब लोगों की सबजी अच्छी बनती है आप भी इस तरीके से आलू मुटर की सबजी बनाईए और इंज्वाइ कीजिए चलिए फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए चलिए गुडबाई